वेरी गुड मॉर्निंग तू अल अफ यू जल दी से आओ फटाफट से जुर जाओ सेशन को सभी लोग शेयर कर दे आज दो है धुआधार तरीके से हम शुरू कोरने वाले हैं हमारे वन शॉट और जिसमें हम मैं पहले आपके लिए लेकर आऊंगी क्लास 12th के टॉपिक्स है न क्योंकि जो बच्चे बोर्ड की तयारी कर रहे है 12th क्लास में जो है उनके एक्जाम अप्रोच कर रहे है मार्च में ओके तो इसलिए जो है ये डिसिजुन लिया गया है कि वन शॉट में पहले 12th के टॉपिक्स आपके साथ डिसकस किये जाएं पह इसलिए मैंने पहला टॉपिक उठाया है सॉलिड स्टेट ओके ठीक है सभी लोग एक बार आजएए सभी को गुड मॉनिंग है रादे रादे नमस्कार सस्रेकल सभी का मैं बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ फटा-फट से जुड़ जईए सेशन को लाइक और शेयर करें और उसके बाद हम शुरू करते हैं हमारी आज की स्टोरी को जल्दी आजएए गुड मॉनिंग है मुसकान, नितेश, कुंदन, अन्ष, आरके गुजर, अविना, शाकाश सभी को गुड मॉनिंग है आजएए सभी लोग तो तयारो सब लोग सॉलिड स्टेट के लिए तयार स्टेट की मिस्ट्री को हम पढ़ेंगे, ओके बच्चो, ठीक है, और क्या पढ़ने वाले हैं, उस बारे में थोड़ा सा जानते हैं, पहले थोड़ी सी बात करते हैं, सॉलिड के बारे में, क्या होते हैं सॉलिड क्या होते हैं सॉलिड को इब बतायेगा, जल्दी बतायें, पटा-पट से, क्या होते हैं सॉलिड, अगर मैं कहूं ठोस ठोस अवस्था के बारे में बात करूं तो क्या होते हैं बैटा कैसे define करते हो solids को छोटी classes में भी हम लोग पढ़ते हैं solids के बारे में कैसे होते हैं solids किनको कहा जाता है solids जिनके उपर जो है हम क्या नहीं कर सकते हैं जो क्या होते हैं? इनको का जाता है? जो इनको हम दबा नहीं सकते हैं अगली बात हम कहते हैं उनका जो है अपना कोई fixed mass होता है कोई shape होती है इस तरीके से हम बात करते है उनका क्या होता है? fixed shape mass ये हमें देखने को मिलता है solids के case में तो ये कौन से होते हैं बच्चा इनकम्प्रेसिबल होते है फिक्स्ट शेफ है इनकी फिक्स्ट क्या है मास है निश्चित आयतन है निश्चित आकार है आकार निश्चित आकार है ठोस कहते हैं, इसी तरीके से बात करते है अगली बात कहते हैं कि इनके जो मॉलक्वल्ण से जिन constituent particle से मिलकर ये बने हुए है वो कैसे होते हैं वो आपस में बहुत पास-पास में होते है जिस particle से मिलकर solids बना है अगर atoms की बात करें तो atoms क्या होते हैं बहुत पास-पास में होते हैं और उनके बीच में जो force of attraction है वो कैसा होगा strong होगा एक strong force of attraction से बंदे हुए होते हैं strong force of attraction से बंदे हुए होते हैं अधली बात हुम यह बताते हैं solids के बारे में, यह सब basic चीज़े सभी को पता है solids के बारे में, अब जो सवाल आता है, कि actual यं goes, कि हम कैसे decide करते हैं किसी की state को, अगर हमने किसी भी चीज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं, हम अवस्था के उपर comment करे, state के बारे में बताएं कि यह liquid है, यह solid है, यह gas है, जैसा कि हम solid के बारे में हम detail में पढ़ेंगे, तो कैसे decide होता है कि वो एक solid है, कौन से वो parameters है, कौन से वो factors हैं जो decide करेंगे कि हाँ जी, this one is solid, ठीक है, तो उन factors में हमारे पास आती है, दो चीज़े, दो चीज़े हैं, जिनका cumulative effect, जिनका combined effect हमें बताता है, कि state जो है substance की, वो क्या होगी, ओकी, और वो क्या है, वो cumulative effect, combined effect, एक तो होता है, intermolecular forces, intermolecular forces, अंतर आणविक, आकर्शन बल, जो लगता है किसके बीच में, पर्मानवों के बीच में, atoms के बीच में, और अगला होता है, बच्चा, thermal energy, है न, उश्मा, ये दो चीज़ें जो है, इनका combined effect हम देखते हैं, और फिर हम decide करते हैं, कि ये solid है, liquid है, या gas है, अब intermolecular forces क्या है, अंवों के बीच में, जो बल लगा होगा, अणवों के बीच में, बच्चे क्या लगा होगा, बल लगा होगा, force of attraction exist कर रहा है, molecules के बीच में, तो जितना जादा force of attraction होगा, इसका मतलब उतना जादा एक दूसरे से खिचे हुए होगे, इसका मतलब वहाँ पर उतना जादा मजबूती से वो लोग बंदे हुए होगे, तो इसका मतलब जो हमारा intermolecular force है, वो क्या करता है, वो atoms को पास-पास में लाने की कोशिश करता है, ये क्या करता है, attractive forces है, क्या है intermolecular force मतलब attractive forces, पास-पास लाने की कोशिश कर रहा है, और जो thermal energy है, heat जैसा कि आप सब जानते हो, temperature को बढ़ाते है, तो क्या बढ़ती है, kinetic energy बढ़ती है, तो अगर thermal energy की बात करूँ, तो बैटा, वो क्या करेगी? वो atoms को दूर-दूर ले जाने की कोशिश करती है, तो ये दोनों parameters, उल्टा effects दिखाते हैं, पहले वाला जो है, वो क्या करता है? Atoms को पास-पास लाने की कोशिश और जो दूसरे वाला है, वो atoms को दूर-दूर ले जाने की कोशिश, इसी तरीके से story चलती है तो इन दोनों का combined effect हमें देखना होता है कि intermolecular force और thermal energy दोनों का combined effect देखने के बाद वो particular substance किस state में हमें मिलता है वो solid में मिलता है, वो liquid में मिलता है, वो gas में मिलता है, वो कैसे मिलता है आज की जो हमारी story है, जो हमारा पहला chapter है बारवी class का, वो है हमारा ठोस अवस्था तो इन ठोस के बारे में अब थोड़ा सा detail में हम लोग पढ़ेंगे तो ये जो है, ये atoms को दूर-दूर करने का काम करता है, ये atoms को पास-पास लाने का काम करता है और इन दोनों का combined effect हमें बताएगा, कि exactly जो state है, वो क्या होगी exactly जो state है, substance की, वो क्या होगी, ओकी, चलिए अगली बात करूँ, तो solids जो है, बच्चा, दो तरीके के होते हैं इन solids को दो, दो categories में classify किया गया है पहला कहा गया है, crystalline और दूसरा कहा गया है, amorphous crystalline, इसको हिंदी में कहते है, crystalline और इनको कहा जाता है, acrystalline तो बहुत सारे जो है, छोटे-छोटे crystals मिलकर जो है, क्या बनाते हैं आपका, कोई भी crystalline solid बनता है और amorphous जो है, उसके नाम में दिख रहा है, amorph amorph word उसके नाम में दिख रहा है, जिसका मतलब है no shape इसका मतलब है no shape इसका मतलब होता है amorph amorphous जो कि उसके नाम में है, इसका मतलब होता है जिनकी कोई shape नहीं होती इसका मतलब होता है no form, no shape irregular shape हमें नज़र आने वाली है structure में, किसके case में, acrystalline के case में और एक regular geometry हमें नजर आने वाली है कि atoms की जो packing होगी वो कैसे होगी एक regular fashion में होगी एक particular क्या होगा arrangement होगा ठीक है पूरे crystal के अंदर किस के case में crystalline के case में और amorphous के case में क्या होगा कोई regularity maintain नहीं होगी कोई regularity maintain जो है बच्चा नहीं होगी तो यह जो दोनों types है crystalline और amorphous तो इनको हम properties के basis पर कुछ इस तरीके से distinguish करते हैं चलिए देखते हैं क्या कुछ है यह देखो बिटा तो crystalline solids और amorphous solids के बीच में अगर मैं distinguish करूँ अगर मैं इनको बीच में अगर बताऊं कि क्या difference है इनके बीच में तो crystalline solids की अगर shape के बारे में बात करूँ तो definite geometrical shape नजर आती है इनकी क्या नजर आती है definite shape नजर आती है इनके case में आपको कैसा structure देखने को मिलता है एक regular pattern एक regular arrangement जो है वो नजर आता है atoms जो है atoms का जो arrangement है वो एक ऐसे regular fashion में होगा कि एक छोटे से area में अगर आप देख लो किस तरीके से atoms arrange है तो पूरे crystal का आपको study करने की जरुरत नहीं है वो ही same pattern जो है पूरे crystal में follow होगा लेकिन इनके case में ऐसा नहीं होता इनके case में irregular shape होती है कैसी होती है irregular shape होती है चोटे से area में अगर चोटे से area में आप देख ले atoms का arrangement तो पूरे crystal का आप comment नहीं कर सकते कि आगे क्या arrangement होने वाला है irregular arrangement होता है कोई pattern वहाँ पर atoms का follow नहीं होता arrangement के according छिक है crystal के अंदर next अगर बच्चा में बात करूँ किस के बारे में गलनांक के बारे में melting point के बारे में तो definite जो है इनके case में definite geometrical shape होती है इनका जो melting point है वो कैसा होता है sharp होता है एक particular temperature पर melt करेंगे अगर crystalline solid है तो अगर मैंने बोल दिया किसी का melting point 60 degree Celsius है तो जैसे ही 60 degree Celsius temperature आएगा वो पूरा पिंगल जाएगा वो पूरा पिंगल जाएगा लेकिन इनके case में क्या होगा बच्चा Amorphos के case में ये जो है एक particular temperature पर melt नहीं करेंगे ठीक है range of temperature के अंदर पिंगलना जो है शुरू कर देंगे क्या करेंगे जैसे ही पिंगलना शुरू कर दिया एक ही temperature पर आकर पूरा पिंगलेगा नहीं पहले soft होना स्टार्ट करेगा उसके बाद पिंगलना शुरू करेगा इसको आप सोच सकते हो कैसे इसके case में जो है हमारे पास आते है plastic rubber ये जो है हमारे amorphous solids की category में आते है और इनके case में हमारे पास आता है quartz ठीक है जैसे की solid NACL की बात कर लो तो ये जो है हमारे पास क्या है crystalline है तो अगर आप बात करोगे किसके बारे में plastic और rubber के बारे में तो plastic को कभी जला कर देखना तो plastic क्या करता है है ना तैना हम उसको बोलते है कि तै जाता है क्या करता है melt करना start करता है पहले plastic अगर heat के contact में रेकर जाओगे तो soft होना start होगा पहले soft होना start होगा उसके बाद क्या होगा है ना पिंगल-पिंगल का नीचे गिरने लगेगा तूटना शुरू हो जाएगा उसका तो यह difference होता है इन दोनों के बीच में अगली बात अगर मैं करूँ अगर चाकू से काटने लग जाओ अगर बच्चा क्या करने लग जाएं आप चाकू से काटने लग जाएं तो क्या देखने को मिलता है Crystalline solids और Amorphous solids में एक जो सबसे बड़ा difference है वो आपको cleavage property में भी नज़र आएगा पहले बाला जो case है इसमें अगर आप cleavage property के according देखेंगे तो if we cut crystalline solids with a knife तो आपको क्या देखने को मिलेगा एक sharp cut आपको नज़र आएगा चाकू से अगर आप काटोगे तो क्या नज़र आएगा आपको शार्पली आप उसको काट सकते है कोई irregular surface नहीं मिलेगी plain surface आपको मिलेगी तो अगर आप इनको काटते हैं चाकू या किसी भी sharp as tool की मदद से तो ये क्या करते हैं दो pieces में क्या हो जाएंगे ठीक है दो pieces में अगर काट दोगे तो plain और smooth surface नज़र आएगी क्या नज़र आएगी plain और smooth surface नज़र आएगी amorphous solid के case में अगर बच्चा आप इनको चाकू की मदद से काटे तो ये कैसा कैसे कटेगा irregular surface नज़र आएगी कटने के बाद जो आपने जहां से काटा वहाँ पर आपको क्या नज़र आएगा irregular surfaces नज़र आएगी जस्ते अगर आपने पहले वाले case में काटोगे तो ऐसे बिल्कुल plain surface कटने के बाद में लेकिन अगर दूसरे वाले case में काट प्लास्टिक को काट कर देखना कभी क्या बिल्कुल ऐसे एक दम से कटेगा नहीं कटेगा तो crystalline और amorphous में ये भी एक पहचान है कि जो crystalline है उसके case में plain surface आपको मिलेगी कटने के बाद में लेकिन amorphous के case में प्लास्टिक को काट कर देखो ऐसे बिल्कुल सीधा ऐसे नहीं काट सकते हो ठीक है बिल्कुल सीधा आप उसको ऐसे नहीं काट पाएंगे irregular surface आपको मिलेगी cutting के बाद में जो भी आपको मिला ठीक है जो भी आपकर दो parts में आप divide करोगे तो बीच में से जहां से आपने काटा वहाँ पर आपको बिल्कुल plane नजर नहीं आएगा irregular ऐसे ऐसे ऐसा ऐसा surface आपको नजर आएगा ऐसे बिल्कुल plane नजर नहीं आएगी surface heat of fusion की बात करूँ ठीक है तो जहां पर हम सब जानते है कि जहां पर क्या है definite shape है definite geometric pattern है तो वहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा definite enthalpy of fusion नजर आएगी उनकी क्या नजर आएगी definite enthalpy of fusion अब enthalpy of fusion क्या होता है हम सब जानते है solid को किसमें convert करना है liquid में तो definite amount glass भी जो है उसका example है ठीक है तो यहाँ पर जो है बच्चा आपको definite नजर आएगी उनकी enthalpy of fusion लेकिन इसके case में कोई definite enthalpy of fusion नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्योंकि solid to liquid conversion की अगर बात करें तो यह वाले जो है किसी particular temperature पर convert हो जाते हैं तो उसके लिए enthalpy of fusion को भी आप calculate करोगी तो वो भी कुछ fixed value आपको नजर आएगी लेकिन यह एक particular range of temperature पर melt करते हैं तो इनके लिए अगर एक state से दूसरी state में लेकर जाएंगे तो फिर क्या होगा बच्चा जो enthalpy of fusion है उसकी भी कोई fixed value आप इनके लिए नहीं बता सकते ठीक है चले आगे अब इसमें जो सबसे important property आती है वो आती है anisotropy और isotropy विशम देसिक और sum देसिक यह क्या है इसका क्या मतलब है इसका मतलब कुछ ऐसा है देखो जैसे अगर मैंने बच्चा क्या बात करी किसी crystalline solid की बात करी crystalline solid के अंदर माल लो दो तरीके के particles का arrangement है माल लीजे दो तरीके के particles का arrangement है हम सब जानते हैं कि यहाँ पर एक regular arrangement देखने को मिलता है माल लीजे वो particles कुछ इस तरीके से बच्चा arranged है crystal के अंदर कुछ इस तरीके से particles arranged है यह आपका क्या है यह आपका crystalline है एन आइसो ट्रोपिक होते है crystalline विशम दैसिक होते है एन आइसो ट्रोपिक विशम दैसिक का मतलब अलग-अलग दिशा में जाने पर identical आपको properties नजर नहीं आएगी विशम दैसिक मतलब दैसिक यहाँ पर दिशा को represent करें direction को अलग-अलग direction में अगर आप जाएंगे तो आपको identical properties नजर नहीं आएगी अगर इन solids की बात करूँ और इसकी किसी property को मैं study करने लग जाओ माल रिफ्रेक्टिव इंडेक्स के बारे में बात करने लग जाओ कोई भी property मैं उसकी जो है अध्यन करने लग जाओ study करने लग जाओ तो एक बात देखना जरा अगर मैं इसके crystal को study करूँ तो जब मैं इस तरफ जा रही हूँ तो मुझे ये red वाले नजर आ रहे है और बिटा अगर मैं इस direction में जाओंगी तो मुझे red और साथ में pink इस direction में ऐसे नजर आएंगे तो ऐसा arrangement होने की वज़े से direction में जाने पर अलग-अलग value आपको दिखाएगी इसी को ही anisotropy कहते है इसी को ही anisotropy कहते है और इनके case में क्या होगा amorphous की case में इसका अगर कोई crystal study करोगे तो कोई regularity आपको देखने को नहीं मिलेगी कोई regularity आपको नहीं देखने को मिलेगी ऐसे randomly जो है ऐसे इस तरीके से random arrangement आपको नज़र आएगा random arrangement नज़र आएगा तो जब आप क्या करेंगे direction में क्या करेंगे आप किसी भी x y z direction में आप जाएगे इधर चले जाओ, इधर चले जाओ, इधर चले जाओ कोई आपको जो हर जगे पर जो ही irregular arrangement आपको नज़र आएगा और उस irregular arrangement की वज़े से जो property होगी, जो भी आप study करें मालो refractive index है, उसका melting point है, boiling point है, कुछ भी है तो वो क्या है? irregular arrangement की वज़े से सभी directions में एक जैसी arrangement आपको नज़र आएगी irregular, पोई pattern फोलो नहीं हो रहा है तो इसका मतलब वो property जिसकी भी आप value देख रहे है वो भी क्या आएगी, आपको identical आएगी इसलिए ये कैसे होते है, isotropic होते है ये जो है यहाँ पर एक काम की चीज़ है इनको true solids कहा जाता है, वास्तविक में solids की सारी property को दिखाते हैं, लेकिन जो ये वाले हैं बच्छा, अमोर्फस वाले इनको pseudo solids, जूटे solids और super cooled liquids पी कहा जाता है कारण क्या है, क्योंकि ये एक property दिखाते है, fluidity क्या दिखाते हैं, बहना fluidity, ओके तो ये क्या कर सकते हैं, ये बह सकते हैं क्या कर सकते हैं, बच्चा ये ये बह सकते हैं, बहने की tendency होती है, ऐसा नहीं कि पानी और तेल की तरीके से बहते हैं इनका जो बहाव है, वो बहुत धीरे होता है ठीक है, आपको अपनी NCRT में एक line लिखे होई मिल जाएगी कि जो glass pants हैं बहुत पुरानी buildings में, आप देखोगे कि जो शीशा है, बहुत साल पहले कोई building बनी, 100 साल पहले कोई बनी इमारत, उसके अगर आप glass pen को खिड़की में लगे, शीशे को देखोगे तो आपको नजर आएगा कि वो शीशा जो है, नीचे से मोटा है और उपर से solid है, और उसकी property है कि वो slowly क्या कर सकता है, flow कर सकता है बहे सकता है, इसलिए अब वो नीचे से मोटा हो गया और उपर से पतला हो गया समझ में आ गई बात, तो यह यहां तक बाते थी हमारे पास amorphous और crystalline के बारे में, session को share कर दो सभी लोग सभी लोग session को share करो तो n-isotropy और isotropy का क्या मतलब, n-isotropy का मतलब एक regular arrangement है अलग-अलग direction में जाओगे अलग-अलग type के molecules नजर आएंगे तो इसलिए melting point, boiling point कोई भी property study करोगे अलग-अलग values उसकी अलग-अलग direction में आएंगी, इसको n-isotropy कहते हैं, ओके, और इनके case में कोई regular arrangement नहीं है अलग-अलग directions में जाओगे क्या नजर आएगा आपको, अलग-अलग directions में जाओगे, वही regular pattern नजर आएगा, तो same value आपकी property की नजर आएगे, जिस भी property की value आप देख रहे हैं, समझ में मतलब है, इसका मतलब कुछ ऐसा है देखो इस तरीके से एक regular pattern नजर आता है इनके structures में, ओके देखो, अब आपने इतना area आपने study किया, तो आपको पता चला कि beach वाला इस तरीके से connected है बाकी से, यहाँ पर देखो आप इसको study करो, वही same pattern, तो आगे का pattern आप क्या कर सकते हैं, assume कर सकते हैं, आगे का pattern आप बच्चे assume कर सकते हैं, कि crystalline के case में, यह particular pattern होगा, और इसी pattern से पूरा crystal आपको मिलेगा, ओके, इसको long range order कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, इसको long range order कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, इसको आगे जाकर इस तरीके से arrangement हो गया ठीके, पता चला आगे जाकर इस तरीके का arrangement देखने को मिला कोई long range order यहाँ पर pattern में आपको देखने को नहीं मिलेगा ठीके, जो भी constituent particles है जिन से मिलकर वो solid बना है इस तरीके का कोई जोह arrangement, regularity arrangement में आपको देखने को नहीं मिलेगी, अगर आपने किसी small section में crystal में arrangement को देख लिया, तो आप पूरे crystal का arrangement जो है उस पर comment नहीं कर सकते, किस-किस को समझ में आगे ये चीजे, फटा-फट से बोलो, अब बात करेंगे किस के बारे में, अब बात करेंगे crystalline solids के types के बारे में, जो हमा कर सकते हैं, तो वो आपको यहाँ पर नजर आएंगे, कैसे कैसे, तो चार types में हम divide कर सकते हैं, crystalline solids को, ओके, पहले हमने बताया solid दो तरीके के, crystalline और amorphous, crystalline और एक क्रिस्टल क्लियर हो गया, एक बार मुझे बता दू, ज़रा hand raise करके, यहाँ तक बाते clear हो गई, आगे हम पात करेंगे, type of solid, यह जो चार type आपके सामने लिखे हुए हैं, यह बिटा लिखे हुए है, crystalline solids के, crystalline ठोस चार भागों में विभाजित होता है, पहले वाला आता है, molecular solids, तो जितने भी molecules हैं आपके, और अगर वो एक crystalline solid है, तो वो आपका, इस category में आएगा, किसमें, molecular solids मे किसमें, तो जो आपका आणविक ठोस, जितने भी है, तो अणू जितने भी हैं आपके, वो सारे यहां पर आएंगे, और molecules तो आप सब जानते हो, as a chemistry student आपको बताने की ज़रुरत नहीं है, ठीक है, polar भी हो सकते है, non-polar भी हो सकते हैं, तो इसी लिए जो आपके molecular solids है, उनक ले सोटो, water, यह सभी solids है, यह सभी क्या है बच्चा, यह सभी solids है, लेकिन इनको भी हम अलग-अलग category में क्या कर सकते हैं, विभाजित कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, किस basis पर, छिक है, की polarity है या नहीं है, typal moment zero है, electronegativity difference है या नहीं है, polar है, non-polar है, उसके अंदर hydrogen bonding हो सकते हैं, यह नहीं हो सकती, इन सब criteria के basis पर हमने उनको अलग-अलग जो है, किस में रखा है, categories में रखा है, non-polar में, अब जो non-polar है, इसका मतलब उसके अंदर कोई dipole moment नहीं है, तो weak forces नजर आएंगी, जैसे कि dispersion और London forces, वैंडरवाल forces में बहुत weak forces होती है, London forces, जो non-pol molecules में exist करती है, तो वो ही आपको यहां पर नजर आएंगी, ओकी, यह कैसे होते हैं, तो यह soft होते हैं, जब कोई strong force नहीं है, तो soft होंगे, insulator होते हैं, इनके अंदर कोई charge carrying particle नहीं है, कोई ऐसा आवेशितकन नहीं है, जो बिजली को एक जगे से दूसरी जगे पहुचा सके, तो यह कैसे होंगे, insulator होंगे, इनका जो melting point होगा, गलनांख होगा, वो क्या होगा, बहुत कम होगा, अगर मैं बात करूँ polar की, तो polar की category में वो सब लोग जहां पर electronegativity difference आएगा, जैसे HCl, SO2, ठीक है, जैसे बच्चा HCl होगया, आपका SO2 होगया, sulfur oxygen के बीच में electronegativity difference है आपका जो HCl है, hydrogen और chlorine के बीच में, delta plus, delta minus आते हैं, हम सब जानते हैं न, तो यहाँ पर dipole, dipole interactions है न, जहाँ पर plus और minus है न, electron cloud अपने आपको क्या कर सकता है, एक तरफ shift कर सकता है, electron density एक तरफ जादा shift होती है, plus minus charges जहाँ पर आ रहे हैं, ओकी, तो वहाँ पर क्या generate होता है dipole, वो अपने बगल वाले में भी क्या शुरू कर देता है, ठीक है, opposite charges के बीच में interactions शुरू हो जाता है, clear हो गया, तो इनका भी जो nature है, यह soft होते हैं, इनके अंदर भी कोई charge carrying particle नहीं है, तो insulator है, और melting point भी low होगा, melting point high कब होगा, जहाँ पर बहुत strong force of attraction देखने को जहाँ पर geometry में बहुत close packing होगी, उनको melt करने के लिए जाधा energy चाहिए होगी, okay, ठीक है, चले आगे, hydrogen bonding, तो यह तो मुझे बताने की जरुरत नहीं, phone वाली category, जहाँ पर भी hydrogen, fluorine, oxygen और nitrogen के साथ जुड़ा है, वो हमारे आ जाएंगे, किसके अंदर, hydrogen bonded molecular solids के अंदर, okay, तो इसके case में आपका जाएगा पानी, HF, ठीक है, यह सब जा सकता है, इस case में, ammonia, इनका nature, hard, अब hard देखो आ गया, क्योंकि हम सब जानते है, वेंडरवाल forces में, सबसे strong force, वेंडरवाल में, किसको माना गया है, hydrogen bonding को, तो इसलिए उनका nature भी आपको soft से hard होता हो, नजर आ गया, रिलेट कर सकते हो properties को, इंसुलेटर होंगे, क्योंकि यहाँ पर भी कोई charge caring particle नहीं है, और low होगा इनका भी melting point, अगला type आता है, ionic solids का, अगला type आता है, बच्चा किसका, ionic solids का, ionic solids में तो ions नजर आएंगे, ions क्या आते ही, आपके दिमाग की बत्ती जल गई होगी, इसका म melting point high, क्योंकि strong force of attraction, ions तो बहुत मजबूत बल से, एक दूसरे को क्या करते है, attract करते है, यह कैसे होंगे, hard होंगे, ठीक है, तो solid state में तो यह insulators होंगे, लेकिन अगर इन में पानी मिला दिया जाए, या फिर इनको liquid state में ले लिया जाए, तो फिर क्या होंगे, ions जो है, गूम इनके case में क्या होगा, जब molten state में होंगे, ठीक है, जब तरह लवस्था में होंगे, या फिर aqueous pollution आपने उसका बना दिया, या फिर आपने उसको किसमें डाल दिया, पानी में डाल दिया, उस case में क्या होगा बच्चा, उस case में जो है, ions जो है, flow कर सकते है, और fluidity of ions, charged particle के गूमने फिरने की बज़े से ही, वो किसके तरीके से behave कर सकते है, ठीक है, electrical conductivity उनमें नजर आ सकती है, okay, next हमारे पास, अब ionic में तो मुझे बताने की ज़रुवत नहीं, NaCl, MgO, जो ions में टूट सकते हैं, यह Na+, Cl-, Ca2+, F-, Mg2+, O2-, Zn2+, S2-, okay, next हमारे पास आते है, metallic solids, तो इसमे हमारे सारे आजाएंगे metal, इसमें हमारे पास सारे आएंगे metal, जैसे आप सा iron है, तो metallic solids में क्या होता है, metal होता है, और metal कैसा होता है, electro positive होता है, जैसे sodium है, तो बहुत high tendency है, electron को lose करने की, तो वो क्या करता है, Na+, की form में रहेगा, electrons उसके चारों तरफ रहेंगे, तो Na+, रहेग तो जितने भी metallic solids है, उनके case में क्या होगा, positive ions की form में वो exist करेगा, और उसके चारों तरफ जो electron उसने lose किये है, ठीक है, वो उसके चारों तरफ घूमते रहेंगे, तो electrons के movement की वज़े से, ये क्या कर सकते है, conductor के तरीके से behave कर सकते है, है न, तो free moving electron है, और electronic charged particle है, हम सब जान next, इनका melting point है, वो काफी high होगा, okay, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर भी strong force, और जो last category आती है, covalent और network solid, इसके case में हमें विशाल molecules मिलते है, giant molecules, okay, ठीक है, तो यहाँ पर atoms से मिलकर बने होंगे, covalent bonding देखने को मिलेगी, जैसे कि आपका quartz है, silicon dioxide, SIC है, carbon है, aluminium nitride है, diamond है, ये सभी ठीक है, तो यहाँ पर आपको बच्चा नजर आएगा, physical nature, ये hard होते हैं, insulators होते हैं, ठीक है, और इनका melting point होता है, बहुत high, इनका melting point क्या होगा, बहुत high होगा, इसमें एक exception आपको नजर आएगी, graphite, एक exception आपको यहाँ पर नजर आएगी, covalent में, graphite, graphite आपका soft भी हो और उसका कारण क्या होता है, तो graphite का structure, जो कि मैंने आपको P block में पढ़ाया है, ग्रेफाइट में layered structure की वज़े से, लो बिटा, हिंदी वाले, ग्रेफाइट में layered structure की वज़े से, वो कैसा नजर आता है, ठीक है, एक जो चौथा electron है, वो layers के बीच में होता है, और जो क्या क काम करते हैं, क्योंकि layers slip कर सकती है, यह सब मैंने आपको P block में बताया था, यह सब मैंने आपको P block में बताया था, यह देख लो, ठीक है, आणविक, ठोस, आईनिक, धात्विक और सह सायोजक, ओके, आणविक को आप एद्रूवी, ध्रूविया और हाइड्रोजन, आबंद और यह सब इनकी properties, यह सब इनकी जो है properties, ओके, clear हो गया यहां तक, जल्दी बताईए फटा-फट से, यहां तक चीजे clear हो गई, जल्दी बोलिए, बोला बिटा, share कर दो session को एक बार, share कर दो session को एक बार, और यहां तक मुझे बताईए, चीजे clear हो गई, theoretical चीजे थी, यहा बतादो जल्दी, crystal, jalak और unit cell की तरफ चलते हैं फित, हाँ, pencil में होते हैं, जल्दी बताईए, बेटा, quality सही कर लो थोड़ी सी अपनी वीडियो की प्रग्या, अगर सारी दुनिया को समझ में आ रहा है, सिर्फ आप कोई नहीं आ रहा है, इसका मतलब आपके वहीं कोई प्रेडिन्स रहें कि हाँ, NCRT की पैरलल ही हम पढ़ रहें, ओके ठीक है, वन शॉट में जो है, NCRT के पैटन को फोलो करते हैं, आपको वन शॉट लेकर आउंगे, ओके, क्लियर होगे हैं, बीटा, किसी को कोई भी तकलीफ, कोई भी सवाल यहां तक है, ठीक है, तो पूच सकते हैं बताइए जरब चलिए अब बिटा चलते हैं आगे की तरफ और बात करते हैं यूनिट सेल और क्रिस्टल लेटिस के बारे में बात करते हैं यूनिट सेल और क्रिस्टल लेटिस के बारे में बात करते हैं यूनिट सेल और क्रिस्टल लेटिस के बारे में बात करने से पहले ठीक है आपको पता होना चाहिए कि क्या होता है unit cell और क्या होता है crystal lattice crystal lattice और unit cell है क्या crystal lattice और unit cell क्या है किसको कहते है crystal जालक और किसको कहते है एक कप पोस्ची का बताईए बताओ बिटा कोई बताएगा कोई बताएगी यह देखो, यह आपके ऐसे ही, हाँ, smallest particle, नहीं, smallest particle नहीं, चलिए, इधर देखो, यह आपको एक दिवार जैसी नजर आ रहे हैं, यहाँ पर मैंने क्या किया, कुछ points लिए, और इन points को मैंने space में इस तरीके से orient किया, बच्चा, और जब इन points को मैंने space में orient किया, और 3 dimension में, 3 में अगर 4 तरफ इन points को मैं लगा दू और जोडती जाओं, तो एक pattern नजर आ जाता है, एक pattern नजर आ जाता है, बच्चा मुझे यहाँ पर, एक दिवार सी बनती हुई नजर आ रहे है, एक दिवार बनती हुई नजर आ रहे है, ठीक है, आप घर में रहते हो, कोई बहुत ब है, वहाँ पर किसका काम कर रह relação है, unit cell का काम कर रही है, एक किसका काम कर रहे है, unit cell का काम कर रही है, और जो दिवार और हमारत आपकी है, वो आपका crystal lattice है, वो आपका स्था day तो 3D के अंदर अगर points का repetitive arrangement में करूं तो वो ही आपका crystal lattice है देखो यह सारे points थे इनको जोडते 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 एक बहुत बड़ा pattern आपके पास आजाएगा तो eat को अगर सारी दिशाओ में एक 3D है ना 3 dimension में अगर eat को घुमाया फिर आए जाए left right उपर नी exactly है क्या और यहाँ पर हर एक point एक lattice point को denote करता है हर एक point को हम बोलते है जालक का बिंदू क्या कहते है lattice point जालक बिंदू और यह जालक बिंदू पर आपका कोई atom भी हो सकता है कोई molecule भी हो सकता है इस जालक बिंदू पर आपकोई atom भी रख सकते है कोई molecule भी रख सकते है crystal lattice के अंदर जो आपका lattice point है जालक बिंदू है यहाँ पर atom को भी रखा जा सकता है molecule iron किसी को भी रखा जा सकता है clear हो गई बाते जल्दी बोलो बिटा समझ में आ गया ठीक है तो क्या है आपका unit cell किसको कहते हैं तो three dimension के अंदर repetitive arrangements जो है ठीक है वही आपका एक regular three dimensional arrangement points का space में वो तो आपका crystal जालक है regular 3D arrangement of points in space arrangement of points in space जैसे मैंने आपको यह दिखाया अभी उपर दिवार जैसा points को repeat करके बना कर दिखाया यह आपका क्या बन गया एक यह आपका एक crystal जालक बन गया यह क्या बन गया यह आपका एक crystal जालक बन गया और किसको कहा जाता है unit cell unit cell किसको कहते है बिटा बताओ जरा किसको कहेंगे unit cell तो unit cell आपका इस crystal lattice का वो सबसे छोटा हिस्सा है वो smallest unit है क्या है unit cell तो unit cell क्या है smallest portion of crystal lattice which when repeated in 3D gives whole lattice है ना कि वो सबसे छोटा हिस्सा वो pattern जिसको आप बार-बार repeat करें सारी directions में तो पूरा crystal lattice आपको मिल जाए वो छोटा सा वो सबसे smallest unit आपकी क्या होगी unit cell होगी वो सबसे smallest unit क्या होगी बच्चा unit cell होगी ओकी clear हो गया तो क्या होगा unit cell तो unit cell किसको कहेंगे unit cell कहेंगे वो सबसे smallest portion of crystal lattice which when repeated over and again smallest portion of smallest portion of crystal lattice which when repeated in 3D gives the whole lattice जिस्ते आपका पूरा crystal जालक मिल जाए ठीक है एक कोस्ठी का क्या है तो वो सबसे चोटी unit है जिसको त्रिवेमा में चारो तरफ आप repeat करें तो क्या मिल जाए आपको पूरा crystal जालक मिल जाए clear हो गया बोलो बिटा clear हो गई बात यहां तक बताए बताए जरा अब बात आती है कि आपका unit cell कैसा नजर आता होगा आपका जो unit cell है बच्चा वो कैसा नजर आता होगा तो unit cell आपका कैसा नजर आता है अगर मैं eat की बात करूँ कैसी नजर आती है एक cube जैसी ही तो नजर आती है कैसी नजर आती है बच्चा एक cube जैसी ही तो नजर आती है ऐसी, तो यही आपका unit cell होता है, यही आपका क्या होता है बिटा, यही आपका unit cell होता है, अगर मैं इसके अंदर तीन edges decide कर दूँ, A, B, C, है ना, क्यूब की बजाए इसको cuboid बोलो, है ना, जो eat है आपको कैसी shape की नज़र आती है, cuboid जैसी नज़र आती है, तो यहाँ पर मैं क्या define कर सकती हूँ, तीन तो जो है मैं इसकी क्या define कर सकती हूँ, edge length, A, B, C, और इनके बीच में क्या बता सकती हूँ, angles, ओके, तो एक unit cell को define करने के लिए हमें 6 parameters चाहिए होते हैं, एक unit cell को define करने के लिए, बिटा, कितने parameters चाहिए, एक A का कोश्ठिका के बारे में बताने क लिए 6 parameters required है, A, B, C, जो कि उसकी edge length होगी, है ना, X axis की तरफ, Y axis की तरफ, और Z axis की तरफ, और क्या होंगे, तीन angles होंगे, alpha, beta, gamma, जो किस के बीच में होंगे, इनके बीच में, AB के बीच में एक angle होगा, एक BC के बीच में होगा, है ना, एक AC के बीच में होगा, इस तरीके से तीन angles आपको नजर आएंगे, alpha, beta, gamma, ठीक है, ठीक है, तो alpha, beta, gamma, ओकी, तो इस तरीके से बच्चे, ये 6 parameters आपको किसी भी unit cell के बारे में complete information देंगे, किसी भी unit cell के बारे में, ये 6 parameters आपको complete information देंगे, अब सवाल आता है, कि ये unit cell कितने तरीके के होते, ये जो unit cell है आपके, ये कितने types के होते हैं, तो आपके unit cell बिटा, दो types के होते हैं, एक होते है primitive unit cells, और एक होते है centered unit cells, एक होते है primitive और दूसरे होते है centered, क्या मतलब इसका, तो primitive का मतलब होता है पुराना, primitive word का मतलब होता है पुराना, ओके, ठीक है, और यहाँ पर primitive और centered का क्या मतलब है, तो इ इसमें हम सिर्फ यह मानते थे कि atoms या फिर जो भी आपका constituent particle है वो सिर्फ corner पर present होगा, कहां पर present होगा, सिर्फ corners पर present होगा, तो primitive unit cell वो होते हैं जिन में constituent particle, जिन में बच्चा constituent particle कहां present होगा, corner पर present होगा, only present at corner, और corner के अलावा अगर कहीं और भी constituent particle present है, तो इसका मतलब वो आपका centered unit cell है, इसका मतलब वो आपकी केंदरित एकक कोस्टिका है, वो आपकी क्या है, केंदरित एकक कोस्टिका है, बताए ज़रा यहां तक समझ में आगई चीज़े, अब जो आपका centered unit cell है, इसमें आगे और भ इसके अनदर एक ही type आता है, जो आता है आपका simple cubic का, simple cubic unit cell, simple cubic unit cell, और इसके अंदर कौन-कौन से आते हैं, इसके अंदर आता है, बी सी, सी, body centered cubic unit cell, ठीक हैं, नेक्स्ट आता है बच्चा, इसके अंदर, FCC, face centered cubic unit cell बाकि आता है इसके अंदर end centered unit cell इस तरीके से और भी types इसके अंदर बनते हैं, face centered, body centered end centered, edge centered यह सब जो है आपके किसके case में आते हैं, centered वाले के case में आते हैं, जहां सिर्फ कोने पर होगा, वो आपका primitive वाला case है उसमें हमारे पास एक ही तरीके का unit cell आता है, और वो हमारे पास आता है simple cubic unit cell clear हो गई यहां तक चीज़े, फटा फट से बताइए बच्चो, यहां तक चीज़े clear हो गई, जल्दी बताइए अब जो आपके primitive unit cells है इसके लिए एक table आपको NCRT में मिल जाएगी, ओके जिसमें साथ तरीके के आपको यह दिखाए गए हैं, ओके primitive unit cells आपको साथ तरीके के दिखाए गए हैं, किसके basis पर जो मैंने आपको 6 parameters बताएए alpha, beta, gamma उनहीं के basis पर, alpha, beta, gamma के basis पर ही यह आपको साथ तरीके के नजर आजाएंगे, ठीक है, इधर आजाओ यह आपको कितने तरीके के नजर आजाएंगे, साथ तरीके के आपको primitive unit cells नजर आजाएंगे यह आपके primitive unit cells है और कितने तरीके के हैं, साथ तरीके के, ठीक है, और यह साथ तरीके कैसे define किये गए तो उनके parameters जो की उनके कौन से axial जो angles उनके थे, axial angles और bond length के basis पर है ना, तो यह जो आपके ABC, edge length जो आप देख रहे हैं और axial angles जो मैंने आपको बताए था, तीन angles होंगे, alpha, beta, gamma, उनके basis पर जो हमारा primitive unit cell है, उसको हमने 7 types में divide किया है, और इसमें से MCQ में सवाल आपसे पका-पका पूछा जाता है, आपको अपनी NCRT में ये table कुछ इस तरीके से इस pattern में नज़र आएगी, जिसमें आपको बताया गया है कि किस unit cell के अंदर कौन-कौन सी variations possible है, कौन-कौन से type का unit cell और बन सकता है उस primitive unit cell के अंदर और secondly आपको बताया गया है, edge length क्या होगा relation, axial angle का क्या relation होगा और examples किस तरीके से होगे, examples वहाँ पर किस तरीके से होगे, कितने तरीके के होते हैं, तो primitive unit cell से 7 तरीके के होते हैं, नाम पढ़ लो इनका, cubic, tetragonal, orthorombic, hexagonal, rhombohedral, monoclinic और triclinic, ठीक है, cubic, tetragonal, orthorombic, hexagonal, rhombohedral, monoclinic, triclinic, अब इनके लिए जो है आपको नजर आता हुआ नजर आ रहा है यहाँ पर, सारे relations इनके लिए बताये गए हैं, और इनके related जो है, आपको direct MCQ में सवाल पूछता है, पूछेगा orthorombic के लिए बताओ, axial angles और इसका, यह जो आपका edge length है, उसका क्या relation होगा, चार option देगा, चार option देगा, तो रटा मारेंगे, ठीक है, रटा मारेंगे नहीं आता है, है ना, भूल जाते हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़े होती है paper में हमारे पास, तो इसलिए एक trick इसके लिए बता रही हूँ, जिससे कि आप इसको memorize कर सकते हैं, जिससे कि आप क्या कर सकते हैं, इसको memorize कर सकते हैं, उस trick के लिए आपको एक तो line याद करनी है, और साथ में एक phone number याद करना है, एक तो आपको line याद करनी है, और साथ में एक phone number याद करना है, जिससे कि आप इनको memorize कर सकते हैं, clear हो गई बाते, जल्दी बोलो बिटा, फटा फट से बताईए, जल्दी बताईए फटा फट से, जल्दी बताईए, जल्दी, क्लियर हो गया यह आपको बिटा इधर ही बताना पड़ेगा ठीक है अधर्वाइस फिर आप रिलेट नहीं कर पाओगे देखो इधर आजओ ठीक है हाँ एक ट्रिक बताई थी उसको आज दुबारा बता रहे हूँ लिख लो बिटा लाइन CT और मारी तो Hexagonal Shape के एक क्लिनिक में जाना पड़ेगा नहीं तो तीन-तीन क्लिनिक में जाना पड़ेगा CT और मारी तो Hexagonal Shape के एक क्लीनिक में जाना पड़ेगा, छीक है, CT और मारोगे, तो हेग्जागनल शेप के एक क्लीनिक में जाना पड़ेगा, नहीं मानोगे, तो तीन-तीन क्लीनिक में जाना पड़ेगा, इस लाइन को लिख लीजिए अपनी नोट बुक में, इस line को अपनी notebook में लिख लीजिए CT और मारोगे तो hexagonal shape के एक clinic में जाना पड़ेगा अगर नहीं मानोगे तो 3-3 clinic में जाना पड़ेगा बताओ जरब लिख लो बिटा इस line को जल्दी इस line को लिख लीजिए फटा-फट से लिख लो बिटा इस line को जल्दी इस line लिखो फिर बताती हूँ कैसे relate करना है लिख ली line लिख ली line CT वाली देखो बिटा CT और मारी तो hexagonal shape के एक clinic में जाना पड़ेगा नहीं तो 3-3 clinic में जाना पड़ेगा CT जो CT आपने लिखा CT, C से आपका cubic ठीक है C से आपका क्या हो जाएगा बच्चा C से हो जाएगा यहाँ पर आपका cubic है ना, T से क्या होगा T से होगा tetragonal CT जो आपने लिखा तो C से cubic, T से tetragonal और, तो और का जो O है, वो किसको represent करेगा orthorombic orthorombic है ना, CT और और का जो R है आपका वो किसको बता रहा है, rhombohedral CT और marito, marito का कोई मतलब नहीं है, hexagonal shape तो hexagonal आपका एक unit से लोता है, direct लिखतो hexagonal shape के, एक clinic, एक को English में क्या बोलते है mono, एक को English में क्या बोलते है बच्चा, mono, ठीक है तो यहाँ पर लिखो, mono clinic CT और मारोगे, तो hexagonal shape के एक clinic में जाना पड़ेगा, एक clinic यहाँ पर mono है, जो line आपने लिखी थी, अब वहाँ पर जिस जिस का जो जो मतलब है, उसको underline कर लो दूसरे pen से, C का मतलब है cubic, T का मतलब है tetragonal, O का मतलब है orthorombic, ठीक है, और जो आपने लिखा तो R का मतलब है homohedral, ओके, और मारोगे तो ठीक है, मारोगे तो को as it is रहने तो hexagonal, hexagonal को underline करके लिखो hexagonal आपका cubic unit cell है hexagonal shape, shape को छोड़ दो hexagonal shape के एक clinic, एक clinic को underline करके लिखो mono clinic है ना mono clinic, नहीं मानोगे नहीं मानोगे तो 3-3 clinic, 3 का मतलब होता है tri, tri clinic लिख लिया, इस order में आगे आपके साथ, इस order में आगे, अब इसको कैसे समझना है कैसे memorize करना है वो देखो अब जो आपका cubic unit cell है बच्चा, जो आपका cubic unit cell है उसके लिए एक बार dimensions देखना क्या है, a बराबर, b बराबर, c है ना, तो starting से शुरू करना, पहले मैं relation बताऊंगी किसके लिए, इनके लिए किसके लिए बच्चा, edge length के लिए तो सबसे पहले वाले में लिखना a बराबर, b बराबर, c उसके अगले वाले में क्या करोगे last से a को unequal करते जाओ b not equal to c अगले वाले में तीनो को unequal करते जाओ आ गया इतना, तो क्यूबिक के लिए आपका a बराबर, b बराबर, c ठीक है, और tetragonal के लिए आपका a बराबर, b not equal to c फिर पीछे से unequal करते जाओ ठीक है, उसके बाद आया, आपका orthorombic में तीनो unequal हो गए, फिर चलो rhombohedral की तरफ, जो ये pattern था, उसको फिर से लिखो a बराबर, b बराबर, c ठीक है, ऐसा लिखा, पहले सारे बराबर फिर पीछे से a का unequal, फिर दोनो unequal, फिर से लिखो rhombohedral के लिए a बराबर, b बराबर, c, ठीक है समझ में आ गया, उसके बाद चलो, कहाँ पर, फिर से वो ही pattern a बराबर, b, not equal to c, जैसे बहाँ किया था उसके बाद चलो, थर्ड के पास a not equal to b, not equal to c और ये जो है triclinic इसके लिए याद भी रख सकते हो इसके लिए सब not equally होता है इसके लिए सब not equally होता है तो ये जो लिखा इसको एक बार फिर से लिख दो हो गया सबका पूरा हो गया बिटा सबका, सबका जो है edge length पूरी हो गई इस pattern में लिखो, cto और मारोगे तो hexagonal shape के एक clinic में जाना पड़ेगा, नहीं मानोगे तो तीन-तीन clinic में जाना पड़ेगा उसके बाद आपका जो ABC है उसके लिए सीधा सीधा pattern है पहले सबको बराबर, फिर पीछे से एक अनिक्वल, फिर दोनों अनिक्वल, फिर सबको बराबर, एक अनिक्वल, फिर दोनों अनिक्वल, और last वाला try clinic तो याद भी कर सकते हो सबनेक्वल ही होता है उसके लिए उसके लिए edge length भी अनिक्वल होती है और axial angles भी अनिक्वल होते है 90 के, ओकी उसको आप याद भी कर सकते हो, ठीक है तो यह pattern आपको जो है किसके लिए लिखना है? एजिलेंद के लिखना है ये pattern आपको किसके लिए लिखना है बच्चा Agilent के लिखना है अगला pattern आपको किसके लिए इसी order में आपको मैं अगला pattern बताऊंगी किसके लिए Axial Angles के लिए अगला pattern किसके लिए Axial Angles के लिए देखो, पहले जो 3 है सबको बरावर लिख दो 90 के पहले तीन में सबको बराबर लिखो 90 के, 90 के बराबर लिख दो पहले तीन में सबको, ठीक है, लिख दिया तीनों को 90 के बराबर, पहले तीन में सबको 90 के बराबर लिख दो, लिख दिया विटा, और जो चोथे वाला है, उसमें इनको बराबर लिखो, अलफा बराबर बीटा बराबर Gama और जो ये वाला है इसको not equal to 90 लिख दो इसको not equal to 90 लिख दो आगे 4 चार के लिए आगे पहले 3 में सबको बराबर लिखो 90 के alpha beta gamma equals to 90 alpha beta gamma equals to 90 alpha beta gamma equals to 90 और 4 वाले में 3ों को बराबर लेकिन not equal to 90 not equal to 90 तो पहले 4 के आगए आपके पास axial angles भी, अब आपके पास बचेंगे 3, hexagonal, monoclinic और triclinic, hexagonal तो अगर कभी भी आपको axial angles का relation पूछ भी ले और 4 option दे रखे हो, तो hexagonal को पैचानने का सबसे अच्छा तरीका है, एक मात्र hexagonal ऐसा है जिसमें 120 degree का angle आता है, जिसमें 120 degree का angle आत का concept आता है, तो hexagonal के लिए तो याद भी कर सकते हो, alpha, beta 90 और gamma 120, alpha, beta 90 और gamma 120, और triclinic के लिए last वाले के लिए एक बात बताईए, उसमें सब unequal ही होता है, तो उसके case में alpha not equal to beta not equal to gamma not equal to 90, उसमें बस सब को unequal कर दो, triclinic में सब को क्या कर दो, unequal कर दो, ठीक है, और इसक case में एक बस monoclinic बचेगा, तो alpha, gamma 90 और beta not equal to 90, तो क्या आब इनको memorize कर पाओगे, जल्दी बताओ, आब memorize कर पाओगे, इनका axial bond length और axial angles, फटा-फट से बता दो, आब memorize कर पाओगे, इनका axial bond length और axial angles, CT और मारी तो hexagonal shape के एक क्लिनिक में जाना पड़ेगा, नहीं तो तीन-त क्लिनिक में जाना पड़ेगा, इस order में लिखो, उसके बाद axial, agilent को लिखना शुरू करो, पहले तीनों को बराबर, फिर पीछे से एक un-equal, फिर तीनों un-equal, उसके बाद फिर तीनों बराबर, फिर last से एक un-equal, फिर तीनों un-equal, ठीक है और last वाले में सारे un-equal, alpha, beta, gamma को लिखोगे पहले तीन में सारे बराबर 90 के चोथे वाले में तीनों बराबर लेकिन not equal to 90 उसके बाद किसमें आओगे पांचवे की तरफ आओगे तो हेग्जागनल में 120 का आता है जो सबसे अलग है अलफा बीटा 90 गामा 120 ओके ट्राय क्लिनिक में सारे अनिक्वल होते हैं अ सिर्फ एक बचे का ट्राय क्लिनिक से उपर वाला मोनो क्लिनिक उसके लिए याद भी कर सकते हो कि अलफा गामा नभ है और बीटा नॉट इक्वल टू नभ है इस तरीके से आप इनको मेमराइज कर सकते हैं और आपका ये वाला MCQ तो गलत होगा नहीं और ये टेबल बहुत इंपोर्टेंट है इसका MCQ हजार बार पूछा गया है समझ में आगया सभी को ट्रिक समझ में आगी कैसे डील करना है जल्दी बोलो फटा फट से जल्दी बोलो मज़ा आया ट्रिक में अब मैंने आपको एक चीज और बोली थी कि बेटाए एक फोन नमबर याद करना हो देरह हैंगे उसके लिए मैंने आपको इक नमबर याद करना एं उसके लिए मैं आपको कहा था एक नमबर याद करना है और वह नमबर क्याiset को है और ठीक गर ठीक औभी थोड़ा सा ओर वैसे लिखा हुआ हुआ है यह आपका और वाला यह यहाएगा सीटी और मारी तो हेग्जागनल उसके बाद आपका हेग्जागनल आएगा फिर मोनो क्लीनिक आएगा फिर ट्राइक्लीनिक आएगा तो देखो तीन कि दो कि चार कि एक 324-121 हाँ very good याद है सारे बच्चों को 324-121 ये नमबर याद कर लो 324-121 ठीक है इनको हमेशा इस ओर्डर में लिखना simple cubic जो variations है उनको हमेशा इस order में लिखना बिटा ठीक है जो आपका variations है सबसे पहले primitive वाला simple cubic उसके बाद लिखना BCC उसके बाद लिखना FCC और उसके बाद लिखना end center इस order में लिखना और 324-121 का क्या मतलब है कि पहले वाला जो है cubic उसके अंदर ये तीनों पाए जाएंगे 123 उसके अंदर simple cubic मिलेगा BCC और FCC ठीक है 324-121 दूसरे वाले के लिखना नंबर आया दो टेट्रागनल के लिखना उसमें simple cubic मिलेगा और BCC मिलेगा फिर आपका आया 324-4 और्थो रंबिक में 4 मिलेगे ठीक है उसके बाद 11-21 तो आपका रंबो हेड्रल में सिर्फ एक मिलेगा पहले वाला उसके बाद जाओ hexagonal फिर से 11 में अगला एक आया उसमें भी simple cubic मिलेगा और 21 में तो दो आपको मिलेगे मोनो क्लीनिक में पहले दो और एक आपको मिलेगा ट्राइ क्लीनिक में सिर्फ आपका simple cubic ठीक है उसमें आपका सिर्फ क्या मिलेगा simple cubic तो तीन दो पांच चार नौ और एक दस और ग्यारा और दो तेहरा और एक 14 ब्रेविस लेटिस हो गए आपके अगर आपसे पूछ भी ल जल्दी से बताव पटा पट से जल्दी क्लियर हो गए यहां तक चीज़ें चले आगे बोले बिटा आगे चले अगे चले यह देखो आपको दिखा भी रखे हैं क्यूबिक के अंदर यह तीनो टेट्रागनल में यह दो ठीक है फिर आपका और्थोरोंबिक में यह चारों मिलते हैं Hexagonal में 1, Monoclinic में 2, Trigonal में 1, Triclinic में 1, इस तरीके से जो है आपको ये दिखाया भी है कि किसमें आपका कौन-कौनसी variation देखने को मिलती है, ओके बच्चा, अब हम चलेंगे number of atoms per unit cell में, जो कि आपको calculation के लिए आता है, कई बार formula से भी relate करके question पूछता है उससे related, तो इन सब के लिए मैं आपको calculate करना सिखाऊंगी, इन सब के लिए मैं आपको calculate करना सिखाऊंगी, चलो देख लो कैसे कैसे होगा, ये देखो, ठीक है, एक second दोगो, इधर आजो, इधर आ जाईए, ठीक है, इधर आजी ये बिटा, number of atoms per unit cell, उसको rank of the unit cell भी बोलते हैं, जिसको हम z से represent करते हैं, तो simple cubic में, face centered में, body centered में, end centered में, कैसे निकालते हैं, मैं बताऊंगी अभी आपको, किसका कितना contribution कैसे, कैसे हम calculate करते हैं, उसके बारे में अभी बात करेंगे, कोई बता सकता मुझे कैसे करते हैं, बताएगा कोई, फड़ा फड़ से बताओ, चलो बिटा, देखते हैं, ये देखो, simple QB कौन से वाला होता है, primitive के अंदर, यहाँ पर items कहां present होंगे, सिर्फ corners पर, बताँ कहां present होंगे, सिर्फ corners पर, अब जिस कمرे में आप बैठे हो, उस कمرे को सोचो, इस कمرे से ही शारी कहानी है, जिस कमरे में बैठे हो, उस कमरे से ही सारी story है, उस room के बारे में सोचो, आपको एक ball के तरीके से समझना है atoms को कैसे visualize करना अपने दिमाग में जैसे एक ball होती है ऐसे round sphere तरीके का ठीक है चलो तो इस कमरे में एक corner के उपर आपने एक ball रखी corner के उपर आपने एक ball रखी आप जिस कमरे में हो उसके बगल में भी तो इस तरीके से चार कमरे जुड़े हुए होंगे आगर मैं इस corner की बात करूँ अगर मैं इस कॉर्णर की बात करूं है ना इस कमरे का ये कॉर्णर तो चार कमरे तो ये कॉर्णर चार कमरों से तो अपने इसी वाले फ्लोर पे गरौ। तो यहां पर मैं गोला रख दू एक स्फेर रख दू स्फेर2 तो 392 में अगर पर बने हैं तो इसके थीक उपर वारी मंजिल पर भी चार कमरे ऐसे बने होंगे इसके ठीक उपर भी चार कमरे ऐसे बने होगे तो इस corner पे रखा हुआ spare चार कमरे तो ये वाले और चार इसके उपर उन सारे कमरों में भी तो जा रहा होगा sphere तो ऐसे होगा ना इस तरीके से है sphere तो ऐसा होता पेच्छा आपका ठीक है तो ये जो spare है आपका एक कमरे के अंदर कितना हिस्सा आ रहा होगा उसका, 1 by 8, एक कमरे के अंदर उसका कितना हिस्सा आया होगा, 1 by 8, समझ में आ गया, तो इसका मत्तब कॉर्णर पे रखे हुए atom का contribution, unit cell में कितना है, 1 upon 8, clear हो गया, कैसे होगा, तो 4 कमरे इधर, 4 कमरे इसके उपर, इस वाले कॉर का contribution कितना हुआ, 1 by 8 हुआ, अब इस कमरे में कितने corners है, 8 corners है, तो 8 corner पर atoms रखे होंगे, तो सबका contribution 1 by 8, तो 1 by 8 into 8, कितना आ गया, 1, तो number of atoms per unit cell, simple cubic के case में कितना आया, Z की value इसके लिए कितनी आई बिटा, 1 आई, Z की value इसके लिए कितनी आई, 1 आई, सबको समझ में आ गया, कि number of atoms per unit cell, simple cubic के लिए 1 कैसे आएगा, सबको clear हो गया, फटा-फट से बता दो, जल्दी बोलो बिटा, clear हो गया, जल्दी बोलो फटा-फट से, clear हो गया, हाँ, 1, अगला चलो, body center में, body center में क्या होता है, body center में corners पर भी एक-एक atom है, और एक atom जो है, वो center में है, एक atom जो है, वो center में है, आप जिस कमरे में बैठे हो, ठीक है, उस कमरे के ठीक बीच में आपका bed डला हुआ है, ऐसा माल लो, ठीक है, आपका जो bed है, वो कमरे के ठीक बीच में डला हुआ है, वहाँ पर लाकर मैं एक square रख दूँ, वहाँ पर उस bed के उपर लाकर ठीक आपक से तो कितना आ गया बच्चा एट इन टू रट ऊ helpedальный आपने लटका दिया उसके उपर आपने झो है रख एक शियर है ना या फिर मत भी लटकाऊ बैड को मुघ पकड़ कर खड़े हो जाओ कमरे के ठीक बीच में, तो बच्चा वो स्फेर किसी के साथ शेरिंग में नहीं है, जिसको आपने कमरे के ठीक बीच में आप पकड़ कर खड़े हो जिस आटम को, जिस स्फेर को, वो किसी के साथ कोई शेरिंग में नहीं है, वो पूरे तरीके से इ itself कितना हो जाएगा, तो एक तो आएगा कहां से, corner की वज़े से, एक आएगा body center की वज़े से, तो 2, कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा, okay, next मैं बात करती हूँ face center की, face center में कहां कहां होते हैं, face center में जो है, face, जो भी आपके face है, कमरे के जितने भी faces है, उन सब के बीच में एक एक atom होगा, कमरे के faces के बीच में एक एक atom होगा, plus कहां पर होगा, corner पे, तो corner का तो अब आपको पता चल गी गया, 8 into 1 by 8, है ना, और जो आपके face है, जो आपके face है बच्चा, ठीक है, face जितने भी है, अब face कितने है, कमरे में कित साइड में होगी, एक मेरे उपर च्छत होगी, और एक नीचे जो है, मैं हवा में तो जूल नहीं रही, नीचे फर्ष भी होगा, इस तरीके से जो है, 6 face होगे, कितने होगे, कितने face होगे, बीटा, तो 6 face होगे, कितने होगे, तो यहाँ पर जो है, इस unit cell के अंदर, 6 faces नज मैं लाकर उस दिवार को मालो आपने बीच में से तोड़ दिया थोड़ा सा, और तोड़ कर उस दिवार को बीच में से थोड़ा सा, और मैंने एक स्फेर उसके अंदर गुसा दिया, तो अब जो स्फेर गुसाया, वो कहां कहां शेरिंग में है, तो एक तो मेरे कमरे में आ और एक मेरे बगल वाले कमरे में, आधा आधा सफेर जो है दोनों कमरों में जाएगा, तो फेस के उपर जो रखा हुआ, छे फेसे ना कंट्रिब्यूट करता है यूनिट सेल में, आधा, वो आधा इधार होगा, आधा बगल वाले कमरे में होगा, तो यहां से नमबर ओप गए वान प्लस थ्री है ना चार गए समझ में आ गया सब को समझ में आ एक एज reduced center ओर होता है एज praw झौण से होता है तो जितनी भी Lحय नजर आ रही है कमरे में क accountable जितनी भी stood right एज़ जितंव लइन नजर आ रही है Νा वह एजिज ने कैसे देखो यह बीच में नीचे आपके फर्ष पे, एक कोना इस से जुड़ा, ये वाला कोना इस से जुड़ा, ये वाला कोना इस से जुड़ा, ये वाला कोना इस से जुड़ा, नीचे जो आपका फर्ष है, वो आपस में चार कोने, चार लाइनों से जुड़े, तो ये चार लाइने, चार वाले तो कमरे में 12 edges होते हैं NCRT में हलांकि आपको दिया नहीं है और edge का contribution होता है वो कितना होता है वो एक बटे 4 होता है क्योंकि edge वाली line सिर्फ एक floor के 4 कमरों को ही touch करती है सिर्फ एक floor के 4 कमरों को ही touch कर सकते है edges clear हो गई बाते देखो edge क्या है edge यह है edge यह है इस तरीके से ना तो 4 कमरों को ही touch कर सकता है अगर 2 मैं इधर माल लो तो 2 इसके उपर होंगे सिर्फ 4 कमरों को ही sharing में आएगा वो edge वाला तो इसलिए अगर वहां पर square रखोगे बीच में तो 4 कमरों की sharing में जाएगा जो edge के center पर रखा हुआ square है edge के center पर जो रखा हुआ square है तो 12 edges होते है उसके sharing 1 by 4 होती है तो एक corner से आता है तीन यहां से उसके case में भी number of atoms per unit cell कितने आते है 4 ही आते है clear हो गया सबको यह जल्दी बोलो विटा अब close packing के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं कैसे कैसे close packing कर सकते हैं एक dimension में कैसे कर सकते हैं दो में कैसे कर सकते हैं तीन में यह देखो इस तरीके से यह देखो इस तरीके से है ना लड्डू हलवाई जो है लड्डू जचा जचा के देता है आपको है ना लड्डू जचा जचा के देता है बस उन लड्डूओं को ही जचाना है close packing समझ में आ जाएगी ओके चलो देखते हैं ये देखो बिटा, अगर आपसे कह दिया जाए, देखो जब भी आपको ऐसा आजाए ना, वन डायमेंशन, टू डायमेंशन, थ्री डायमेंशन, जब मैं आपकी स्टेज में थी, मुझे भी समझ में नहीं आता था, कि ये एक विमा, दो विमा, तीन विमा है ना, वन डायमेंशन, टू डायमेंशन, थ्री डायमेंशन, ये क्या बला होथी, क्या किसको कहते हैं, मेरको भी क्लियर नहीं होता था, तो इसको हमेशा ऐसे सोच लिया करो, कि वन डायमेंशन की बात कर रहा है, इसका मतलब उसके अंदर सिर्फ एक ही चीज होगी, लेंथ, ठीक है, two dimension की बात कर रहा है, इसका मतलब उसके अंदर एक length होगी और एक और होगी, या तो breath लेलो या height लेलो, और अगर 3D की बात कर रहा है, तो उसके अंदर तीन चीज़े होगी, length भी होगी, breath भी होगी, और height भी होगी, ऐसे सोच लिया करो, इस लड्डूओं वा one dimension में, लंबी कतार में लड्डू रखोगे, तो बीच वाला लड्डू, कितने लड्डूओं को टच कर रहा है, ठीक है, अब ये लड्डू कितने लड्डूओं को टच करेगा, कितने पडोसी है, जिनके साथ ही जुड़ा है, जिनको ये टच कर रहा है, वो होता है coordination number, वो close packing की बात करूँ, है न, अगर निविड संकुलित सरचनाओं की बात करूँ, और बात करूँ एक विमा में निविड संकुलन close packing, तो बच्चे coordination number होगा 2, coordination number होगा 2, एक लड़ू, दो और लड़ूओं को touch कर रहा होगा, एक लड़ू, दो लड़ूओं को और जो है, यहां पर touch कर रहा होगा, clear हो गई बात, यह तो सिधा-सिधा है, इसमें तो क्या बेवकूप भी समझ जाएंगे है, लड़ूओं को बसे लाइन में ही रख सकते हैं, एक डायमेंशन में तो, रख दिये, एक लड़ूओं को दो डायमेंशन में, दो डायमेंशन की बात की थी, इसका मतलब एक लेंथ रही होगी, एक ब्रेथ रही होगी, एक लंबाई होगी, एक चोडाई होगी, इसका मतलब मैरे लड़ूओं को पहली बार ऐसे ऐसे रखा, फिर इसके बगल में लड़ू रखने है फिर इसके बगल में लड्डू रखने है तो जो ये जो लड्डू रखा था इसके ठीक उपर ऐसे दूसरा लड्डू इस वाले लड्डू के ठीक उपर दूसरा लड्डू ऐसे मतलब सेम सेम जैते ये लड्डू रखे थे इनके ठीक उपर उपर इसके अगले में ठीक ऐसे अब अगर मैं इस लड्डू की बात करूँ तो ये किस को टच कर रहा है ठीक है तो ये इस लड्डू को टच कर रहा है इस लड्डू को टच कर रहा है चलो दूसरे पहन से दिखाती हूँ यह देखो बिटा, यह वाला जो लड्डू है, यह आपका एक इसको टच कर रहा है, एक इसको टच कर रहा है, एक इस लड्डू को टच कर रहा है, एक इस लड्डू को टच कर रहा है, ओके, और जिनको टच कर रहा है, अगर उन सब के, सेंटर पर एक-एक डॉट लगा दू, और उन सब को मिला दू, तो क्या एक square बनता हुआ नजर आ रहा है, क्या एक square बनता हुआ नजर आ रहा है बिटा, तो इसको कहेंगे square close packing, इसको क्या कहेंगे, close packing in two dimension, छीक है, छीक है, तो इसको कहेंगे square close packing और इसके अंदर coordination number कितना होगा, कितने को touch करेगा, 4 को, तो coordination number होगा उसका नाम होगा स्क्वाइर क्लोज पैकंग. समझ में आ गया? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो भीता, तो यह आपका टूडी के अंदर, Δूसरा आप क्या कर सकते हो? दूसरी अरेंजमेंट टूडी के अंदर कुछ इस तरीके से हो सकती है, कि आपने पहले लड़ुऊं को पिछले वाला था उसमें तो यह वाला लड्डू अगले वाला ठीक इसके उपर अब आपको क्या करना है जो इनके बीच की जगह है यहां पर लड्डू को रखना है ऐसे और जो अगले वाला है उसको ठीक फिर इसके उपर ऐसे जो उससे अगले वाला वो इसके बीच का जो यह जो बीच में जो depression हुआ ऐसे तो इस तरीके से जब आपने रखा इस तरीके से जब arrangement की तो बीच वाला लड़ू कितने को touch करता है एक दो तीन चार पांच छे छे लड़ूओं को touch करता है कितने को करता है छे लड्डूों को और उन सारे जिन जिन लड्डूों का टच किया उन सब के सेंटर पर एक पॉइंट बना कर सब को जोड दिया तो बिटा ये आपको एक हेग्जागन बनता हुआ नजर आ गया और कॉडिनेशन नंबर इसका 6 हो गया इसको हेग्जागनल क्लोस पैकिंग कहत हैं क्लियर हो गई यहां तक बाते 1D में सीधी लाइन में 2D में एक बार उसके ठीक उपर उपर वैसा स्क्वार क्लोस पैकिंग बन गई एक बार उसके डिप्रेशन में रखते गए तो उससे क्या बना एबी एबी टाइप का बन गया ठीक है और इसमें कॉडिनेशन नंबर अगया 6 इसमें कॉडिनेशन नंबर कितना आ गया 6 अगया क्लियर हो गया यहां तक किस को यहां तक बाते क्लियर हो गई फटाफट बोलो फिर आगे चलते हूं बोलो बिटा क्लियर हो गया यहां तक जल्दी बोलो यहां तक बाते क्लियर हो गई सभी को फटाफट से चलिए अब चलते हैं आगे ठीक है यह आपका hexagonal close packing है जो मैंने अभी बताया ठीक है यह लड्डू ऐसे फिर इसके बीच में इन दोनों के बीच में जो जगह थी यहाँ पर अगला लड्डू इन दोनों के बीच में जो जगह थी अगला लड्डू और जो यह वाली जो line है तीसरी वाली वो ठीक इसके जैसी तो बीच वाला लड्डू 6 को touch कर रहा है coordination number हो गया 6 समझ आ गया चलो आगे चलते हैं अब बटा बात करेंगे किसके बारे में ठीक है 3D के बारे में अब 3D का जहां पर भी आया concept इसका मतलब length भी होगी breath भी होगी और height भी होगी length भी होगी breath भी होगी और height भी होगी है ना इनके केस में यहां पर पिछले वाले में सिर्फ length थी और height थी अब यहां पर जो है क्या होगी breath भी होगी मतलब जो पिछले वाले case में जो आपने नीचे एक सत्य जमाई है ना डिबा रखा आपने खाली डिबा उसके अंदर लड़ू जचाए अब उसके उपर दूसरी लेयर लड़ू की जचानी है फिर उसके उपर और लड़ू जचानी है ठीक है इस तरीके से तो 3D में arrangement कैसे सकता नहीं board पे क्योंकि board तो आपका two dimension है अब आप ऐसा सोचो कि जो आपकी square close packing थी जो आपकी square close packing थी जिसमें हमने एक लाइन जचाके उसके उपर ठीक वैसे लाइने जचाई थी वैसा एक arrangement नीचे कर दिया ground पे वैसा एक arrangement नीचे ground पे कर दिया और उसके ठीक उपर वैसी दूसरी लेयर उसके ठीक उपर वैसी तीसरी लेयर उसके ठीक उपर वैसी चौती लेयर इस तरीके से square close packing के उपर ठीक उनके उपर ऐसे जचते गए तो ये packing आ जाते हैं इसको A-a A-type बोलते हैं 3D के अंदर और इसके अंदर coordination number आता है 12 इसके अंदर coordination number आता है 12 ओके clear हो centres जल्दी बोलो ठीक है इसके अंदर जो है आपका कॉर्डिनेशन नंबर कितना आएगा इसके अंदर आपका कॉर्डिनेशन नंबर इसके अंदर कॉर्डिनेशन नंबर आता है बच्छा आठ बारा नहीं आठ आता है इसके अंदर कॉर्डिनेशन नंबर आएगा आठ है ना त ऐसे जचा दी डबे में, इसके ऊपर ठीक ऊपर ऐसे लड़ू, फिर उनके ऊपर लड़ू, ऐसे ए-ए-ए-टाइप वाला, ऐसे आपका बनता है बच्चे ए-ए-ए-टाइप वाला, देखो अब इसको सोचोगे तो कैसे, अब देखो, यह है आपका, अब बिटा यह जो है, यह कितने से जुड़ा हुआ होगा, कितने से जुड़ा हुआ होगा, देखो, अब चार तो यह अपने इसी लेयर में connected है, और इसके ठीक ऊपर ऐसी एक लेयर और जचा दी आपने, जब इसके ठीक ऊपर ऐसी एक और लेयर आपने जचा दी, ठीक है, तो फिर यह कितने से connect ह तो इस तरीके से अब आप ऐसे सोच तो नहीं सकते ठीक है इसके ठीक नीचे ऐसी जब 3D में ऐसे जचाते जाएंगे तो फिर इसका कोडिनेशी नमबर आ जाएगा आठ ओके अगला देखो यह देखो अब इसमें स्टोरी क्या हुई इसमें स्टोरी कुछ ऐसी हुई कि आपने जो नीचे वाली जो लेयर ली अब स्क्वाइर क्लोस पैकिंग की नहीं ली अब जो नीचे आपने डब्बे में जो ग्राउंड प जचाई ठीक है और उसके डिरेशन में अगली लेयर जचाई ऐसे फिल जो तीसरी आतो पहले वाली जैसी ऐसे नीचे वाले чудा आपने ऐसे जचा है यह जो grीण कलर के नजर आ रहे हैं वो आपने नीचे जचन वो आपने कहां जचाए हैं बच्चा नीचे जचाए हैं और उ कि जो बीच में यह जो ऐसे वाले जो ट्राइंगल थे ना इनके ठीक उपर लड्डू रख दिये गए जो ऐसे वाले जो ट्राइंगल थे इनके ठीक उपर लड्डू रख दिये गए ऐसे वाले ट्राइंगल इसे ट्राइंगल के ठीक उपर लड्डू इसे ट्राइंगल के ठ देखो एक बर इधर आओ देखो बिटा यह देखो यह आपकी Hexagonal Closed Packing यह आपकी Hexagonal Closed Packing पहली लाइन आथी और अगले वाला लड़ों इनके डिप्रेशन में अगले वाला लड़ों इन दोनों के बीच की जगह थी उसके ऊपर अब देखो अब यह जो बीच में आपको बॉड नजर आ रहा है वाइट-वाइट वाला यह वोइट थे बिटा तो यह वज भी आपको देखो, ऐसे, ये triangle से ऐसे बनते हुए voids नजर आ रहे हैं, ऐसे, voids बनते हुए नजर आ रहे हैं, ऐसे ही आपको एक triangle उपर की तरफ भी बनता हुआ नजर आ रहा होगा, ये देखो, दो तरीके के triangles बनते नजर आ रहे हैं, voids में, एक नीचे की तरफ और एक उपर की तरफ, आ रहे हैं सबको नजर, ठीक है विटा, आ रहे हैं नजर ये, ओके, तो अब आपको क्या करना है, अब आपको ये वाली लेयर ही जचानी है, ये वाली लेयर आपने जचाई, ठीक है, और जचाने के बाद, जो आपके उपर वाले जो, जो आपके उपर वाले ट्राइंगल थे 3D के अंदर, नीचे hexagonal close packing, उसके उपर, उपर वाले triangles के उपर आपने लड़ू रखा, उपर वाले triangles के उपर आपने लड़ू रखा, ठीक है, तो कुछ इस तरीके की arrangement आई, कुछ इस तरीके की क्या आई, arrangement आई, नीचे तीन green वाले, उसके उपर देखो, ये कुछ ऐसा, ऐस pattern, फिर इसके उपर, फिर next, है न, इस तरीके की arrangement हुई, इसके अंदर जो आपका coordination number आता है, वो आता है, बिटा, 12, इसके अंदर जो आपका coordination number आता है, वो आता है, 12, ओके, जब ऐसा आप arrangement, ठीक है, जब ऐसा एक arrangement आप करेंगे, तो बच्चे आपका coordination number आ जाएगा, इसके अंदर 12, बताइए, समझ में आ गया, 3D के अंदर ये वाला arrangement समझ में आया, फटा-फट से बोलो, फटा-फट से बोलो बिटा, जल्दी बोलिए फटा-फट से, जल्दी बोलिए फटा-फट से, बताइए बच्चा, तो ये आपने arrangement कर दिया, इसमें जो अब जो ये उपर वाला जो एक triangle है, देखो, अब जो ये उपर वाला जो एक triangle आपने रखा, तो यहाँ पर इस उपर वाले triangle के उपर आपने next लड्दू रखा, और ये arrangement आप तयार करेंगे, ठीक है, ये आपका FCC औ और face centered QB close packing, इसके अंदर आपको coordination number नजर आएगा कितना, 12, इसके अंदर आपको coordination number नजर आएगा कितना बच्चे, 12, देखो, आप देखो इधर आजाओ, और बेटर तरीके से समझ में आएगा, देखो, ये था आपका नीचे वाला single layer, उसके बाद depression में next layer रखी, अब यहा अब देखो B void के उपर अगर वो रखेगा, तो कुछ ऐसे ऐसे गोले आएगे, B void के उपर, B वाला जो रिक्तियां उत्पन हो गई, रिक्त स्थान, उसके उपर अगर उपर वाला, ये देखो dark वाली balls, इन B वालों के उपर रखी उसमें, तो एक ऐसा arrangement नजर आ जाएगा, और अब जो आपका C वाला है, देखो वो अभी भी दिख रहा है, जो आपका C वाला है बिटा, वो अभी भी दिख रहा है, ये जो C वाला है, इस B के उपर balls रख दी गई, जब भी C वाला, देखो ये नजर आ रहा है, यहां से, C वाला तब भी आपको नजर आ रहा है, उपर अगली लेयर रखोगे या फिर इसे C वालों के उपर अगली लेयर रखोगे इस तरीके से आपकी तीसरी लेयर के लिए भी फिर कहानी बनती है इस तरीके से बच्चा आपकी तीसरी लेयर के लिए भी कहानी बनती है देखो जब A A वालों के उपर रखोगे यह देखो यह रख दिया उसने यह जो आपके यलो वाली बॉल्स है यह उसने आपका जो A टाइप वाला वाइड है उसके उपर रखा है ठीक है ये पहली layer में दो तरीके के voids, अब आपने नीचे वाल, उपर वाले triangle के उपर, अगली layer जो चादी लड़ूओ की, फिर भी आपके पास एक ये void है, एक ये void है, अब जो तीसरी layer है, उसमें आप इस वाले void के उपर भी रख सकते हो और C वाले के उपर भी, तो yellow वाले को उसन वाले के उपर रखते हैं, तीसरी layer को, तो वो आपका CCP हो जाता है बिचा, और तीनो, दोनो ही cases में आपका coordination number 12 आता है, तो 3D में अब समझ में आया, इस तरीके से दो arrangement, इस तरीके से दो arrangement possible है, पहले वाली layer, दो तरीके के voids, एक void को cover किया, फिर से दो तरीके के voids, और यहा अब थोड़े न जचवाएंगे, कि लड़ू जचा के बताओ, ऐसा थोड़े न कोई पूछेगा, coordination number वगेरा पूछ सकता है, यह तो आपको समझाने के लिए है, यह सब तो, ओके, यह देखो, यह देखो आपको दिखाया है, यह HCP, नीचे वाली, इनके depression में blue वाले, फिर इसके ठीक वैसा ही, फिर इसके depression में blue वाले, A, B, A, B, A, B type वाला, ठीक है, इधर आजो, यह देखो, नीचे वाला, उसके depression में blue वाला, और फिर इनके depression में third वाला, A, B, C, A, B, C type वाला, ओके, इधर देखो, फिर से A, B, A, B, A, B type वाला, फिर बीच में C, A, B, A, B type वाला, अब देखो ये आपको क्या दर्शाने की कोशिश कर रहा है ये आपको coordination number समझाने की कोशिश कर रहा है कि कैसे एक बारा से जुड़ा होगा आपको ये समझाने की कोशिश की गई है कि कैसे एक बारा से जुड़ा होगा देखो अब जो सबसे नीचे वाला जो है ये hexagonal close packing में ये एक 6 से जुड़ा है, इसके उपर, जब ये, ये ट्राइंगल वाले के उपर, ऐसे रखे, तो फिर ये 3 से जुड़ा इसके उपर, 6 से यहां पर 3 इसके उपर, और इसके ठीक नीचे भी तो बिटा, ऐसा ये एक अरेंजमेंट होगा, तो 6, 3, 9, 3, 12, 12, 12 कोर्डिनेशन नं समझ में आया, कैसे आया, हेग्जागनल क्लोस पाकिंग में आपका स्फेर 6 से जुड़ा है, उसके उपर, अब इस स्फेर के उपर 3 ऐसे रखे गए, जब आपने अगला AB परेंजमेंट किया, और इसके ठीक नीचे भी तो ऐसा ही भी होगा, तो यहां पर उपर 3 से और कैसे आया, तो इस तरीके से आया, कि यह इस पेर यहां 6 से कनेक्टेड, इसके उपर 3 और अगली लेयर के, इसके नीचे वाली लेयर के 3 और, ऐसे इसको टच कर रहे होगे, और जो आपका ट्राइंगल वोइड था, यह वाला, यह ट्राइंगुलर, यह आपका टेटराहेड वोइड था, कैसे, तो यह देखो, यहां पर यह जो रिक्तिया थी, आपकी, यह वाली जो रिक्तिया थी, यहां पर 3 को टच कर रही थी, इसके ठीक उपर आपने एक और लड्डू रख दिया, तो चोथे को इसने टच किया, तो इसका को टेटराहेडरल वोइड है, जो आपका 6 कोई, यह देखो, आर्रेंजमेंट्स दिखा रखी आपको, यह नीचे वाला, इसके डिप्रेशन में यह वाला, इनके डिप्रेशन में यह वाला, फिर यह वाला इसके जैसा, क्यूबी क्लोस पाकिंग, यह आपका हेग्जागनल, ABAB वाला, यह आपको दिखाया ह ये देख लो, अब ये आपका इधर, ये ठीक है, इसके डिप्रेशन में ये रखा, अब देखो, जो ये जो ट्राइंगल है, इसके उपर आपने एक और लड्डू रख दिया, अब ये वाला जो वॉइड है, तीन तो इसको टच कर रहा है, एक उसके उपर रख दिया, तो य ये आपका टेट्राहेडरल वॉइड हो गया, ये आपका टेट्राहेडरल वॉइड हो गया, कौन सा वॉइड हो गया ये, टेट्राहेडरल वॉइड, तो टेट्राहेडरल वॉइड कितने स्फेर्स को टच करता है, 4 को, कितने स्फेर्स को टच करता है, 4 स्फेर्स को टच कर यह वाली लेयर काली इसके उपर डिप्रेशन में नेक्स्ट ठीक है और देखो उसके उपर फिर ब्लू रखे हैं उसके उपर फिर ब्लू रखे हैं अब जो आपके टेट्राहेडरल थे वो तो कौन से थे नीचे वाली लेयर में यह जो आपकी तीन ब्लैक वाली लेयर थी इस तो आपको एक यह वोईड भी यहां पर नजर आ रहा है यह वोईड जो नीचे के तीन को भी तच कर रहे है और जो उपर तीन है यह तीन भी इसको टच कर रहे है यह आपका आपका कॉन सा है बच्छा ओक्टा हेड्रर वोईड तो दो तरीके के वोईड जनरेट होते हैं एक चतुस फलकिये रिखतिया और एक आपकी अस्ट फलकिये रिखतिया और टेट्राहेडरल वोईड इसके लिए आपको जो ध्यान देने योगे बात यह क्या है वो यह है कि बराबर ही होते हैं, अगर N number of atoms per unit cell है, तो tetrahedral void उससे डबल होगा, octahedral आपका N के बराबर ही होगा, octahedral आपके N के बराबर ही होगा, tetrahedral आपका 4 square को, 4 ladder को touch करता है, octahedral आपका 6 को करता है, कैसे करता है, देख लो, नीचे वाला आपको black balls नज़र आ रही है, उसके उपर जब आपकी blue वाली balls को रखा, तो आपको दो तरीके के voids यहां पर नज़र आएंगे, यह देखो, एक void तो आपको नज़र आएगा, दूसरी खाली जगे कैसे हो सकती है, यह 3 आपकी ऐसे थी, इनके बीच में यह खाली जगे थी, और इसके उपर आपने 3 ladder को और रख दिये, कैसे, ऐसे करके, तो अब यह जो बीच में खाली जगे है, यह इन 3 को भी टच कर रही है, और इन 3 को भी, बोले बिटा, यह फिर से आपको वोई square close packing और वो दिखाया है, जो मैंने आपको समझा दिया पूरा, ओके, clear हो गई बाते, पटा-फट से बोलो बिटा, जल्दी बोलो, packing fraction की तरफ चले, चले packing fraction की तरफ, यहां तक clear हो गई, जल्दी बोलो, समझ में आ रहा है, solid state, solid state का जो difficult वाला portion था, वो खतम हो गया आपका सारा, समझ में आया या नहीं, बताओ मुझे, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो बिटा, समझ में आया या नहीं, फटा-फट से बताओ, यहां तक किसी को कोई भी सवाल है, तो पूछ लो, कोई भी सवाल है, किसी के मन में कैसा भी, तो पूछ सकते हो, clear है यहां तक, सब को समझ आ गया, चले, next, next topic की तरफ चले, packing fraction वाला, देखो, अब बिटा हम निकालेंगे, क्या packing fraction, संकूलन छमता, क्या निकालेंगे, अब इसी लगा बहुत, चलिए, बहुत बढ़ी बात है, संकूलन छमता की बात करते हैं, बेटा, देखो, सबसे पहले देखते हैं, simple cubic के लिए, सबसे पहले देखते हैं, simple cubic के लिए, अब simple cubic का आपका कैसा होता है, आप एक cube बना लिजिए, बना दिया, यह आपका कमरा है, अब इस कमरे के, हर एक corner पे आपको रखना है, इस कमरे के, हर एक corner पर, ऐसे, हर एक corner पर, ठीक है, ऐसे, हर एक corner पर, एक, दो, तीन, चार, 5-6-7-8, ओके, तो क्या होता है बिटा, यह कमरे का, आपने एक edge ले लिया, यह इसका corner, और यह इसका corner, ठीक है, तो आपने, इन दोनों corner के उपर, जब आप atoms को रखते हैं, तो यह दोनों, atoms ऐसे रखे जाते हैं, हलंकि, यहाँ पर आपको touch करते हुए, नजर नहीं आ रहे होंगे, लेकिन यह असलियत में ऐसे ही है, रूख जाओ, असलियत में बिटा, यह ऐसे ही है, यह एक इसके उपर, इस corner पे, दूसरा इस corner पे, और यह दोनों आपस में ऐसे, एक दूसरे को touch करते हैं, यह वाला कोने वाला भी, और यह वाला कोने वाला भी, तो यहाँ पर आप क्या देख पा रहे हो, यह आपका atom है, तो यह इसका क्या हो गया, radius, यह दूसरा atom है, यह उसका क्या हो गया, radius, ओकी, और यहां से यहां तक का length आपका क्या है? इस cube की edge length है. इस cube की क्या है बिटा? edge length है. तो इस cube की edge length A को अगर मैं radius से connect करूँ तो दो atoms का radius 2R. तो मेरा A बराबर 2R हो गया. मेरा A किसके बराबर होगा? 2R हो गया. यह बहुत जगे use होगा. कि simple cubic के लिए edge length और radius का क्या relation है? तो आपका A किसके बराबर आजाएगा? 2R के बराबर आजाएगा. बताओ clear हो गया? जल्दी बोलो बिटा clear हो गया? फटा-फट से बोलो session को share करो सभी लोग. Share करिए सभी लोग session को और मुझे बताइए यह बात clear हो गई? कि A बराबर 2R कैसे आया? क्योंकि मैं simple cube इक के बात करूँ हूँ सिर्फ corners पे होगा. अगर बात करूँ इन दो corners की तो दो atoms आपस में connected होंगे. और यहाँ से यहाँ तक का distance मेरा क्या है? edge length A के बराबर. वो cube का edge length है. और दो atoms वहाँ पर connected है. तो दोनों का radius उस A के बराबर है. तो A किसके बराबर आगया? 2R के बराबर आगया. तंकुलन जहमता कैसे निकालते हैं? पैकिंग फ्रेक्शन. तो fraction of space occupied by atoms. कैसे निकालते हैं? क्या होती है पैकिंग फ्रेक्शन? fraction of space occupied by atoms. कि unit cell के अंदर atoms ने कितनी जगें occupy की है? वही उसकी क्या है? पैकिंग फ्रेक्शन है. ठीक है? वही क्या है बच्चे? उसकी पैकिंग फ्रेक्शन है. और अगर मैं कहँँ कि मुझे निकालना है क्या? पैकिंग efficiency. पैकिंग efficiency अगर निकालनी है तो क्या करोगे? इसको into 100 कर दो. तो आपका पैकिंग efficiency किसके बराबर होता है? पहले तो formula देख लो. पैकिंग efficiency किसके बराबर होता है बच्चा? आपकी इसके बराबर होती है? ठीक है? किसके बराबर होती है? तो ये बराबर होती है आपकी volume of total number of atoms. जितने भी number of atoms हैं उस unit cell में. उनकी volume को उपर रखो. और volume of unit cell नीचे रखे. इस तरीके से हम निकाते हैं packing efficiency संकूलन छमता. अगर packing fraction पूछा है तो सिर्फ ये ratio efficiency पूछा है इन्टू 100 कर दो. ओके? परसंटेज अगर पूछे है. ठीक है? कैसे करेंगे? देखो. अब simple cubic की बात करती हूँ. simple cubic में मेरे पास क्या होता है? एक ही आटम होता है. तो एक आटम की volume क्या होगी? तो sphere की volume होती है 4 by 3 pi r cube. और unit cell क्या है? है ना? उसकी volume क्या होगी? a cube into 100. है ना? ये मैं किसके लिए कर रहे हूँ? simple cubic unit cell के लिए. ओके? देखो. अब मैंने relation निकाला a बराबर 2 r. बस उसको put कर दो. या तो r को a की भाशा में लिख दो या a को r की भाशा में लिख दो. कैसे भी लिख दो? तो ये क्या हो जाएगा? 1 into 4 by 3 pi r cube upon a बराबर 2 r है. तो कितना हो गया? 8 r cube into 100. r cube से r cube cancel हो गया? ओके? इसको solve कर लो कितना हो जाएगा? 4 by 3 और इसके साथ 22 बटे साथ है. ठीक है? और नीचे है आपका 1 upon 8. तो ये चला जाएगा आपका into 1 by 8 हो जाएगा. निकाल लो इसको कितना आएगा? निकाल लो बिटा कितना आएगा? 52.4% वेरी गुड. ठीक है? तो SEC के अंदर आपकी packing efficiency आजाएगी 52.4%. इसका मतलब इतनी जगह वहाँ पर atoms ने occupy करी है इस वाले unit cell के अंदर. और आपको void percentage पूछा जाए कि रिखतियों ने कितनी जगह ली है? void की packing efficiency पूछ ली जाए तो कितनी होगी? तो void के लिए पूछ लिया जाए आपको तो कितना होगा बिटा? 100 minus 52.4 100 minus 52.4 void आप कैसे calculate करोगे? 48 परतिशत void आपका कितना आजाएगा बिटा? 48 परतिशत आजाएगा void void कितना आजाएगा आपका? void आएगा 48% 48% जो है इसके अंदर आपका void आजाएगा ओके? ठीक है? चलिए नेक्स्ट वाला जो है एक बार आप करो try नेक्स्ट वाला करिए एक बार आप try करेंगे? बताए जरा ये वाला समझ में आगया? बोलो जरा ये वाला समझ में आया? बोलो फटा-फट से clear हो गया ये वाला? जल्दी बोलिए चलिए तो इसके बाद है बच्चा आपका ठीक है? पैकिंग efficiency की बात करेंगे हम किसकी? इसके बाद packing efficiency की बात करेंगे FCC की और BCC की ठीक है? और फिर हमारे पास बच जाएंगे defects ओके? और ये सारे story मैं आपको कराऊंगी कल की class में पैकिंग efficiency और defect ये सारे मैं कराऊंगी आपको कल की class में साथ में कुछ सवाल भी कराऊंगी साथ में कुछ questions भी हम लोग करेंगे density के बारे में एक और important topic बचा है density ये सब मैं आपको कल की क्लास में कराऊंगी मुझे बताओ आज की क्लास जो है कैसी रही आप लोगों को समझ में आया जितना चाप्टर मैंने आज डिस्कस किया ठीक है बाकी कल फिर आपका solid state खतम हो जाएगा solid state कल आपका खतम हो जाएगा किसी को कोई भी समस्या तकलीफ डाउट कुछ भी रहा तो पूछ सकते हैं कोई भी समस्या तकलीफ डाउट आज की क्लास के रिगार्डिंग है तो बता दीजिए पूछ लिजिए बोलो बिटा कैसे application को download कर सकते हो application को download करने के लिए अपना phone उठाओ प्ले स्टोर में जाओ टाइप करो एक्जामपूर जैसे ही आप टाइप करोगे एक्जामपूर ठीक है लोगों के साथ आपको नजर आएगा उसको महां से install करिए अपने आपको register करिए ठीक है और आपके आस पास में जो भी भाईबंदू सरकारी नोकरी की तयारी कर रहे है उनको इस platform के बारे में बताइए offline भी गुरुकूल के राम से शुरू हो गया है नोइडा में ठीक है उसकी जानकारी भी आप दे सकते हैं अगर आप UP से बिलॉंग करते हैं offline आकर भी पढ़ सकते हैं UPSI पुलिस है ना constable इन सब की तयारी कर सकते हैं विवेक सर की guidance में ओके बहुत अच्छे से समझ आ गया मैम जी no doubt ओके चलिए तो अब मैं मिलूंगी आप से दो बजे वाले session में जिसमें हम स्टार्ट करेंगे और ग्यानिक का हमारा नया chapter aldehydes वाला aldehyde की tone carbox देख वाला ओके तो अभी के लिए मेरी तरफ से सभी को ताटा बाई बाई चीक है ओके चलिए बिटा motivation motivation चाहिए चलो motivate करूंगी दो बजे वाले session में है ना तब motivation की जरूरत होगी न है ना ओके चलिए बच्चो ताटा बाई की याल जा वाले सकता बाई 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 पाई बाई बाई दो पाई उत्य। सभी में ना जाई बाई है अजह जड़ा है ओके गाफ है कि जरूरत है उत्य।